बिहार में चुनावी लड़ाई दिलचस्प हो गई है। लड़ाई है एनडीए और महागठबंधन के बीच में, लेकिन जो सबसे ज़्यादा चर्चा है हाजीपुर सीट को लेकर है, Chirag Paswan और शायद पशुपति पारस के बीच में।
आ गए, बैठाओ। हाँ बुला के बैठाओ।
तो फाइनली माने कि हाजीपुर सीट से आप चुनाव लड़ रहे हैं एनडीए कैंडिडेट के तौर पर।
हाँ देखिए, इस पर एक अंतिम मोहर, क्योंकि पहले तो ये गठबंधन को ही तय करना था और गठबंधन के ये फैसला लेने के बाद पार्टी को भी इस पे फैसला लेना था। आज जब केंद्रीय संसदीय बोर्ड की हम लोग की बैठक हुई है तो उसमें पार्टी की तरफ से भी मुहर लगा दी गई है। हाजीपुर से एनडीए के प्रत्याशी के तौर पर Chirag Paswan ही होंगे।
शायद इसी से नाराज़ हैं आपके चाचा, उस बात का ऐलान कर चुके हैं कि वह भी हाजीपुर से चुनाव लड़ेंगे।
नहीं, बिल्कुल, और बिल्कुल स्वागत है। देखिए, मैंने, मैं कभी चुनौतियों से ना घबराया, ना लड़खड़ाया। मैंने हर चुनौती का मैंने डटकर मैंने सामना किया और यही कारण है कि आज मैं यहाँ तक पहुँचा भी हूँ। ऐसे में जो भी परिस्थिति होगी मैं उसके लिए तैयार हूँ। हाँ, पर इतना ज़रूर है कि बार-बार वही हैं जो ये बात भी कहते थे कि राजनीति में अपनी अंतिम सांस तक एनडीए के साथ रहूँगा। ऐसे में क्या प्रधानमंत्री जी के उस लक्ष्य 400 पार का जो लक्ष्य है, क्या उसमें वो रोड़ा बनेंगे? ये फैसला भी उन्हीं को ही लेना है।
क्या ये भी जा रहा है कि वो महागठबंधन के साथ मिलकर चुनाव लड़ेंगे तो आपके लिए मुश्किल बढ़ जाएगी? चाचा हैं, अनुभवी हैं अपनी राजनीति में।
भाई, कितनी मुश्किलों का सामना पहले ही कर चुका हूँ, एक और मुश्किल सही, इसका भी सामना करूँगा और जैसे हर मुश्किलों को पार करता आया हूँ इसको भी पार कर लूँगा, ये विश्वास है।
वो केंद्रीय मंत्रिमंडल से इस्तीफा दे दिए हैं, नाखुशी का आरोप लगा रहे कि उनके साथ नाइंसाफ़ी हुई है, सीधे तौर पर कहीं ना कहीं आपको जिम्मेदार ठहरा रहे हैं।
नहीं, इसमें तो भाई मैं ना तीन में हूँ ना तेरह में हूँ। देखिए, ढाई तीन साल पहले जो कुछ भी हुआ तब से लेकर अभी तक बिना भटके आ, मैं सिर्फ अपने कार्य पर ध्यान में अपना केंद्रित करता रहा। कई बार इस दौरान मेरे ऊपर उनके द्वारा व्यक्तिगत आरोप भी लगाए गए, कई बातें भी कही गई, कई व्यक्तिगत बातें भी कही गई। मैं कभी भी उन बातों में मैं उलझा नहीं। आज तक आप निकाल के देख लीजिए आर्काइव्स में जितने भी इंटरव्यू हों, मैंने कभी ना उनके बारे में कुछ कहा। आ, और ईमानदारी की भी बात यही है कि उस तरफ मेरा ध्यान केंद्रित भी नहीं है। मेरे ऊपर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी मेरी अपनी पार्टी की है, करोड़ों कार्यकर्ताओं की है जो इस पार्टी पर विश्वास रखते हैं। ऐसे में मैं अपने संघर्ष में उलझा हुआ था, मैं अपनी लड़ाई में लगा हुआ था। मेरे लिए खुद सीटें हासिल करना एक बहुत बड़ी चुनौती थी, तो मेरा ध्यान पूरा केंद्रित उस तरफ था। गठबंधन में बाकी सहयोगियों के साथ क्या हो रहा है, नहीं हो रहा है, इस पर बहुत ज़्यादा मेरा ध्यान गया भी नहीं है।
हाजीपुर को लेकर इतना जोर क्यों? वो खुद कह रहे थे कि वो हाजीपुर से हैं और आपके जो पिताजी हैं रामविलास पासवान जी ने खुद तय किया था, उनके जीवित रहते ही लेगेसी उन्होंने कह रहे थे और आपको जमुई भेजा गया था।
देखिए, मैं बहुत ना शुक्रा होऊंगा अगर मैं अपने पिता की जिम्मेदारियों को ना उठा सकूं। आज जब मेरे पिता इस दुनिया में नहीं हैं, पापा के कई ऐसे अधूरे कार्य हैं, अधूरे सपने हैं, और एक बेटा होने के नाते मैं मानता हूं कि मुझसे बेहतर और कोई नहीं समझ सकता। ऐसे में उन जिम्मेदारियों का निर्वहन, उन जिम्मेदारियों को पूरा करना भी एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है मेरी। एक पुत्र होने के नाते ये एक बड़ी जिम्मेदारी है मेरी। हाजीपुर को पापा ने अपनी माँ माना था, ऐसे में आज जब वो नहीं है तो हाजीपुर के लोगों से वो रिश्ता मेरा भी है। बचपन में उनकी उंगली पकड़ कर जाता था वहाँ पर, और लोगों की वो उम्मीद, वो अपेक्षाएं भी हैं। ऐसे में अगर मैं उनको नहीं स्वीकार करूँ, उन चुनौतियों को, उन उम्मीदों पे मैं मैं खरा अगर मैं नहीं उतरूँ, तो फिर ऐसा पुत्र होने का फ़ायदा क्या। ऐसे में इसीलिए हाजीपुर मेरे लिए यकीनन मायने रखता था।
तो क्या चाचा को मनाएंगे भी सर? कुछ कोशिश ऐसी होगी?
अब देखिए, ये फैसला मैं जिस परिवार से आता हूँ, परिवार के बड़े ही ये सारे फैसले लेते हैं। ऐसे में उस वक्त भी पार्टी से, परिवार से अलग होने का फैसला उन्हीं का था। आज की तारीख में भी, क्योंकि मेरे लिए ये सिर्फ राजनीतिक विषय ही नहीं है, मेरे लिए ये पारिवारिक विषय भी है। तो ऐसे में घर के जितने बड़े हैं उन सबको मिलकर ये फैसला लेना है, जिसमें यकीनन मेरी माँ है, बहनें हैं, भाई हैं, मेरी फुआ हैं, उनकी अपनी सगी बहन मेरे चाचा जी की वो हैं, फूफा जी हैं, ये सब हैं, इन सबको बड़ों को मिलकर ये फैसला लेना है।
तीन साल, साढ़े तीन साल पहले का जो दृश्य मुझे याद आ रहा है, आप पार्टी में अकेले अपने पिताजी का जो है, जो उद्देश्य जो है उनके घर गए थे, पारस जी के घर गए थे, उसमें आपको परेशानी भी थी, तबीयत भी खराब था, अकेले थे उस समय आप?
हाथ में कैंडोला बना।
बिल्कुल
बिल्कुल, और इस बात की मुझे तकलीफ़ रही है। आ, मुझे नहीं समझ में आया कभी भी कि कब रिश्तों में इतनी दूरी आ गई। मैं उस वक्त बीमारी की हालत में था, टाइफॉइड में मैं था, कैंडुला लगा हुआ था, ड्रिप चल रही थी, मैं उसको छोड़कर मैं गया था क्योंकि मुझसे नहीं बर्दाश्त हो रहा था और मैं अपना सर्वोच्च उनको देने गया था। मैं उनको यही कहने गया था कि अगर आपको पार्टी का प्रेसिडेंट बनना है आप बने, आपको मंत्री बनना है आप बने, जो जो आपको चाहिए मैं सब उनको देने गया था। बस सिर्फ इच्छा ये थी कि परिवार और पार्टी नहीं टूटे। जिस परिवार को, जिस पार्टी को संजोने के लिए पापा ने इतने सालों मेहनत की, बस वो नहीं टूटना चाहिए। उस वक्त ये आग्रह करने गया था। उस हालत में भी डेढ़ घंटे तक मैं दरवाजे पे खड़ा था, दरवाज़ा नहीं खुला। खुला तो मेरी मछली माँ जो है, चाची हमारी, हम लोग क्या ये चाचा भतीजा मैं ना न्यूज़ चैनल पे खूब सुनता हूँ, बट हम लोग के यहाँ क्या है, मझले पापा, छोटे पापा, बड़े पापा, ये बोलने की आदत है। तो हमारी चाची वहाँ पे खड़ी हुई थी, उनका हमने पाँव छुआ तो उन्होंने पाँव पीछे कर लिया और फिर कहती हैं कि तुम्हारे साथ जो हो रहा है अच्छा हो रहा है, बेटा था ना मैं आपका, आप ही का बच्चा था। पूरी परिस्थितियाँ सिर्फ और सिर्फ इसलिए उत्पन्न हुई कि उन्होंने मुझे कभी अपना बेटा माना ही नहीं। एक बार मुझे अपना बेटा मानते, एक बार घर का बड़ा बेटा मान लेते तो शायद ये परिस्थितियाँ ही नहीं उत्पन्न होती।
तो नीतीश जी के साथ आप स्टेज शेयर करने जा रहे हैं, जिनके खिलाफ जो विधानसभा चुनाव हुआ था, सारे आपने खिलाफत की थी।
हाँ।
देखिए, आज की तारीख में हम लोग एक बड़े उद्देश्य के लिए हम लोग आगे बढ़ रहे हैं और बड़ा लक्ष्य है। हमारे प्रधानमंत्री जी ने तमाम गठबंधन के साथियों को एक बड़ा लक्ष्य दिया है 400 सीटों को पार करने का। ऐसे में जब आप बड़े उद्देश्य की ओर आप अग्रसर होते हैं, अगर अभी भी अगर हम लोग आपस में ही उलझे रह गए तो कहीं ना कहीं वो लक्ष्य छूट जाएगा। ऐसे में सारे एक मंच पर आकर मुझे लगता है तमाम मतभेदों को भूलकर हम लोग ये एक नई शुरुआत हम लोग कर रहे हैं और इस शुरुआत का लक्ष्य बस यही है कि 400 सीटें जीतनी है, जिसमें बिहार की 40 की 40 सीटें बहुत महत्वपूर्ण है। और मेरी उम्मीद ही नहीं, मुझे पूरा विश्वास है 2019 में भी
ये ये लगता है कि रियलिस्टिक है, प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि BJP जो है 370 पार, एनडीए 400 पार, कैसे उधर महागठबंधन में बिहार में ताल ठोक रहा है। कई सर्वे भी दिखा रहे कि बहुत अच्छे उनके कई सारे नेता भी जैसे पप्पू यादव शामिल हुए, कई सारे लोग समीकरण बिहार का।
भाई महागठबंधन को सर्वे में पिछले बार भी कुछ सीटें दिखाई गई थी। मैं सर्वे के आधार पर नहीं, जनता के आधार पर अपने विश्वास को बांधता हूँ और जनता के बीच रहता हूँ, गांव घर घूमता हूँ, ये विश्वास मेरा वहाँ से आता है। 19 में भी हम लोग का प्रदर्शन इतना खूबसूरत था, बस एक चूक रह गई थी, किशनगंज की एक सीट आ, हम लोग नहीं निकाल पाए थे। पर आज की तारीख में मेरा विश्वास और ज़्यादा गहरा इसलिए है क्योंकि आज हम लोग का गठबंधन और मजबूत है। कई ऐसे दल जो कि उस वक्त महागठबंधन की तरफ थे, वो मजबूत दल आज हम लोग के साथ हैं। पहले हम लोग सिर्फ जनता दल यूनाइटेड, हम लोग की पार्टी भाजपा ही थी। आज की तारीख में आदरणीय उपेंद्र कुशवाहा जी हम लोग के साथ हैं, आदरणीय जीतन राम मांझी जी हम लोग के साथ हैं। तो इन दो और मजबूत दलों का हम लोग हम लोग के साथ जुड़ने से यकीनन गठबंधन की ताकत बढ़ी है और ये मेरे विश्वास को बढ़ाता है कि बिहार की 40 की 40 सीटें जीतेंगे। देश भर में भी अगर आप देखें, डाउन साउथ से लेकर आ, कई ऐसे राज्यों में नए गठबंधन बने हैं, कई साथी वापस आए और कई नए साथी जुड़े हैं। ये हम लोग के विश्वास को ज़रूर और गहराता है कि भाजपा 370 सीटें तो पार करेगी ही, 400 सीटों प्लस के साथ हम लोग सरकार बनाएंगे।
चिराग, एक दो सवाल और है कि आपके पिताजी जो हैं केंद्र की राजनीति करते थे बिहार को लेकर, तो क्या माने कि चिराग भी वही अपने पिताजी का अनुसरण करेंगे कि बिहार पर फोकस रखेंगे?
देखिए, मेरा राजनीति में आने के सबसे बड़े कारणों में से एक कारण ये भी रहा, जिस तरीके से बिहारियों को दूसरे राज्यों में अपमानित किया जाता है। मैं मुंबई में उस वक्त था, काम कर रहा था, मैंने खुद देखा है कि वहाँ के कुछ क्षेत्रीय दल किस तरीके से बिहारियों पे लाठियाँ चलाते हैं, अपमानित करते हैं। ऐसे में बिहारियों के स्वाभिमान, बिहारियों के आ, के गौरव की लड़ाई लड़ने के लिए ही मैं वापस बिहार में आया। ऐसे में यकीनन बिहार की राजनीति में मेरा ध्यान ज़्यादा केंद्रित रहेगा।
मतलब केंद्र के बजाय राज्य।
मैं बिल्कुल बिहारी हूँ और बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट की मैं बात करता हूँ, तो यकीनन बिहार मेरे लिए प्राथमिकता है।
तो जिनके साथ आप मिलकर लड़ रहे हैं, तो ये क्या माना जाए कि 2025 जो विधानसभा चुनाव होने वाला है, आपका भी फोकस वहीं रहेगा, सब साथ मिलकर रहेंगे?
नहीं, बिल्कुल। और मुझे लगता है हम लोग तो लोकसभा को एक पड़ाव ही मान के चल रहे हैं और हर बिहारी इसको एक पड़ाव मान के चल रहा है कि लोकसभा के तुरंत बाद हम लोग को विधानसभा चुनाव में हम लोग को उतरना है। तो ऐसे में बिहार के अगले विधानसभा के चुनाव भी हम सबके लिए उतने ही महत्वपूर्ण है और उम्मीद ही नहीं, पूरा विश्वास है। आज की तारीख में जो हम लोग का गठबंधन है वो इतना मजबूत है कि जैसे केंद्र में प्रधानमंत्री जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने से बड़ी बात नहीं बोल रहा, अहंकार नहीं है, बड़ी विश्वास है कि कोई नहीं रोक सकता। ऐसे ही मैं मानता हूँ कि पुनः बिहार में एनडीए की सरकार विधानसभा चुनाव के बाद बनेगी।
बिहार में राजनीति में दो युवा चेहरे बहुत फेमस है, एक तो तेजस्वी और दूसरा चिराग।
अच्छी बात है और दोनों मेहनत कर रहे हैं, दोनों संघर्ष कर रहे हैं। अब ये जनता के हाथों में है कि किसके संघर्ष को जनता ज़्यादा स्वीकार करती है, किस पे अपना ज़्यादा विश्वास बिहार की जनता दिखाती है। वो अपनी लड़ाई लड़ रहे हैं, मैं अपना संघर्ष कर रहा हूँ।
एक अंतिम सवाल कि क्या हम माने कि Chirag Paswan बिहार के भावी मुख्यमंत्री या अगले मुख्यमंत्री, कुछ ऐसा है बिहार के लिए?
आज तो ये सवाल का कोई मायने ही नहीं है।
फिर भी इच्छा है कभी बिहार के मुख्यमंत्री?
जब जब लड़ाई प्रधानमंत्री बनाने की है, ऐसे में बिना किसी भटकाव के मैं प्रश्न में भी नहीं उलझूंगा, क्योंकि मेरा लक्ष्य क्लियर है, प्रधानमंत्री जी को तीसरी बार देश का प्रधानमंत्री बनाना है।
हनुमानपुरी हनुमान,
हाँ हाँ बिल्कुल कहा जाता है और और प्रधानमंत्री जी ने भी इस रिश्ते को हमेशा निभाया है, हमेशा इस रिश्ते का सम्मान किया। बहुत कम मैंने देखा है प्रधानमंत्री जी को सार्वजनिक तौर पर अपने आप को ऐसे एक्सप्रेस करते हुए, पर एनडीए की वो बैठक जिसमें उन्होंने मुझे गले लगाया, उन्होंने भी अपनी तरफ से हमेशा वो संरक्षण मुझे, मेरे परिवार को दिया है जब जब हम लोग को ज़रूरत पड़ी है।
ये थे Chirag Paswan जो कह रहे हैं कि बिहार में जो लड़ाई है इस बार जो है फिर से एनडीए को जो है पिछली बार उनचालीस सीट मिला था, इस बार चालीस सीट मिलेगा। नई दिल्ली से कैमरामैन गौरी प्रसाद के साथ Rajiv Ranjan, NDTV India.